वर्तमान समय श्राद्ध का शुभ समय चल रहा है और ये श्राद्ध का शुभ समय हर भारतवासी के लिए, चाहे वो विश्व में कहां पर भी हो, बहुत महत्व रखता है, क्योंकि यही श्राद्ध के समय में वो अपने पितरों को, पूर्वजों को याद करते हुए अपने दिल की शुभ संकल्पों की श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। बड़े श्रद्धा के भाव के साथ वो उन्हें याद करते हैं। साथ ही साथ कहा जाता है कि ये श्राद्ध के दिन हर कोई समय निकाल करके अपने पूर्वजों के प्रति कृतज्ञता का भाव अर्पित करते हैं। जाने अनजानेपन में हुई कोई भी गलतियों के लिए सच्चे दिल से क्षमा मांगते हैं और स्वयं में प्रायश्चित करते हुए परिवर्तन का दृढ़ संकल्प करते हैं। अपने पूर्वजों के गुण और कर्तव्य को याद करते हुए उनसे हमेशा प्रेरणा प्राप्त करते हैं आगे के जीवन के लिए भी। और कहा जाता है कि जब इतने श्रद्धा के साथ शुभ संकल्पों की श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं तो अवश्य उनके आशीर्वाद को भी अनुभव कर सकते हैं। श्राद्ध के ये सोलह दिन बहुत शुभ माने गए हैं। क्यों शुभ कहा गया है? क्योंकि गणेश चतुर्थी के बाद और नवरात्र से पूर्व पूर्णमासी से अमावस्या तक के ये जो सोलह दिन है वो विशेष बताए गए हैं। शास्त्रों के अंदर एक पौराणिक कथा याद आती है। कहा जाता है कि महावीर दानवीर कर्ण जब शरीर त्याग कर स्वर्ग लोक जाता है तो वहां जब भी भोजन पर बैठता है तो उसकी भोजन की थाली में सोना, हीरा, रत्न परोसे जाते थे। जब दूसरी ओर देखते थे तो सबकी थाली में छप्पन प्रकार के भोजन होते थे।
वो कुछ खा नहीं पाए। तब कहा जाता है कि वो इंद्र देवता के पास जाते हैं और पूछते हैं कि मेरी थाली में ये चीजें क्यों रखी जाती है, दूसरों को तो सभी को व्यवस्थित भोजन प्राप्त होता है। तब कहा जाता है कि इंद्र राजा ने कहा कि तुमने कभी अपने पितरों को याद नहीं किया, अपने पूर्वजों की सेवा नहीं किया और हमेशा जो भी दान किया, स्वर्ण दान किया या हीरे रत्नों का ही दान किया, तो जो तुमने दान किया वही तो तुम्हें प्राप्त होगा। तब कर्ण को एहसास हुआ और उसने कहा कि मुझे तो अपने पूर्वजों के विषय में कोई ज्ञान ही नहीं था, तो मैं कैसे उनकी सेवा करता। तब कहा जाता है कि ये सोलह दिन उनको दिए जाते हैं। कहा तुम जाओ पृथ्वी पर और ये सोलह दिन तुम अपने पूर्वजों की सेवा करो, श्रद्धा से उनके प्रति या उनके निमित्त दान करो और उनके आशीर्वाद को प्राप्त करो, तब तुम्हें भी उनके आशीर्वाद स्वरूप फल स्वरूप भोजन आदि प्राप्त होगा। और वो सोलह दिन कर्ण नीचे आता है पृथ्वी लोक पर और अपने पूर्वजों की बड़ी श्रद्धा के साथ सेवा करता है, उनके निमित्त दान करता है, ब्राह्मणों को भोजन खिलाता है, तर्पण करता है। और इस विधि के माध्यम से सोलह दिन के बाद जब वो जाता है वापस स्वर्ग लोक में, तब उन्हें छप्पन प्रकार के भोजन मिलते हैं। इस कथा के विषय में जब मैं सोच रही थी तो मुझे ये महसूस हुआ कि इंसान को वही प्राप्त होता है जो उसने जीवन पर्यंत किया है। कर्ण को वही मिला जो उसने जीवन पर्यंत किया। यानी श्राद्ध एक निमित्त है श्रेष्ठ कर्म करने का। हमें मालूम ना हो तो कम से कम हम अपने माता-पिता के संस्कारों के माध्यम से या उनके गुण और कर्तव्य को याद करते हुए उसमें से प्रेरणा प्राप्त करें। उनको क्या पहुंचता है? हाँ, हमारे शुभ वाइब्रेशंस जरूर पहुंचते हैं, क्योंकि फिर भी आत्मा का एक सूक्ष्म कनेक्शन जरूर है। और ये सूक्ष्म कनेक्शन होने के कारण हम जो श्रद्धा से शुभ संकल्प करते हैं, ये वाइब्रेशंस उस आत्मा को जरूर पहुंचते हैं। लेकिन आशीर्वाद या श्राप वो पितृ नहीं देते हैं। मेरे कर्म ही मुझे आशीर्वाद रूप में फल की प्राप्ति कराती है। कर्ण ने हमेशा सुवर्ण दान किया था, इसलिए उसको भोजन में भी सुवर्ण ही मिले। जब उसने पूर्वजों के निमित्त भले भोजन दान किया या शुद्ध भावना के साथ जो सेवा किया अपने पूर्वजों को याद करते हुए, तो नेचुरल है कि जब वो स्वर्ग लोक वापस गए तो उसे वही प्राप्त हुआ। भावार्थ यही कि हमें ये सदा स्मरण रहना चाहिए कि मनुष्य जीवन पर्यंत जो कर्म करेंगे वही उसके लिए आशीर्वाद बनता है। उनके श्रेष्ठ कर्म उसको हर कार्य में सफलता दिलाएंगी और उसके निकृष्ट कर्म जरूर उसके लिए सजा भी बन जाएगी। बाकी जो कई बार कई लोग कहते हैं कि फलाने व्यक्ति के जीवन में पितृदोष आ गया, इसलिए वो कोई भी कार्य करने जाता है सफलता नहीं मिलती है। पितृदोष का मतलब ही है कि भाई पितृ रुष्ट है, हमारे माता पिता हमारे पूर्वज हमसे रुष्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमने गलत कर्म किए हैं तो वो रूठे हुए हैं, इसलिए वो हमें आशीर्वाद नहीं दे रहे हैं। वास्तव में जीवन पर्यंत भी जब माता पिता रुष्ट नहीं होते हैं, हमेशा बच्चों के प्रति आशीर्वाद ही बरसाते हैं, तो शरीर छोड़ने के बाद वो रुष्ट क्यों होंगे? सोचने की बात है। और इसीलिए ये श्राद्ध का जो त्योहार है वो शायद हम भारतवासियों को गुप्त में यही संदेश देता है कि जीते जी हम अपने माता-पिता की सेवा करें, जीते जी उन्हें सदा खुश रखें, जीते जी उनके आशीर्वाद को प्राप्त करें, ताकि जीवन में फलेंगे फूलेंगे बढ़ेंगे, हर कर्म में सफलता को प्राप्त करेंगे, अनुभव करेंगे, जैसे उनके आशीर्वाद सदा हमारे साथ है। कई बार देखा जाता है कि कई बच्चे माता-पिता को वृद्धाश्रम रख के आते हैं या उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार करते हैं, उनको भोजन के लिए तरसाते हैं।
उनके जाने के बाद उनका श्राद्ध अर्थात उनसे क्षमा मांगने का प्रयत्न करते हैं। क्या हमारे अपने कर्म हमें क्षमा करेंगे? बहुत बड़ा प्रश्न है। हमारा कर्म ही हमारे फल के रूप में हमारे सामने आएंगे। इसीलिए ये श्राद्ध हर समय हमें ये शिक्षा देते हैं, ये अटेंशन खिंचवाते हैं कि जीवन पर्यंत हमेशा शुभ कर्म करें, अपने माता-पिता की अच्छी सेवा करें और उन्हें संतुष्ट करें, उन्हें तृप्त करें, जो हमें बाद में उनके निमित्त तर्पण करने की आवश्यकता न हो।